हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम आपको दो तीन चीज़ें बताएँगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अगर आप इसको ध्यान से समझेंगे तो आपको बहुत काम की बात समझ में आएगी। अब देखिए, ये डिविस लैब का चार्ट है। तो मैं हमेशा ये बात बोल के चलता हूँ कि जो अच्छा स्टॉक होता है वो हमेशा प्राइस एक्शन को फॉलो करता है। तो अब यहाँ पे जो प्राइस एक्शन है, अगर हम लोग यहाँ से एक ट्रेंड लाइन खींचते हैं तो ये आपका ट्रेंड लाइन है, ओके। इसको भी और ज़्यादा आप एक्सटेंड करना चाहो तो एक्सटेंड कर सकते हो। अब यहाँ पे दो चीज़ें आती है जो मार्केट हमेशा आपको कंफ्यूज करता है और ऑपरेटर भी है वो भी यही चाहता है कि मार्केट को कैसे कंफ्यूज किया जाए ताकि रिटेलर को मार्केट समझ में नहीं आए। और जब रिटेलर को मार्केट समझ में नहीं आता है ना, तो ऑपरेटर पैसा बनाता है और ऑपरेटर अच्छा पैसा बनाता है। अब यहाँ पे आप देखिए, जो फेमस टूल है ऑपरेटर उसी पे गेम करता है। जैसे फिब रिट्रेसमेंट या फिबोनाची रिट्रेसमेंट सभी लोग यूज करते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस थ्योरी सभी लोग यूज करते हैं। तो इसको ऑपरेटर हमेशा एक टूल की तरह यूज करता है और वो बस ये चाहता है कि इस पे आप भरोसा नहीं करो और ये कभी ये सपोर्ट करेगा कभी अपोज करेगा। तो जब ये सपोर्ट करेगा तो ठीक है, जब ये ख़राब या आपके रिजल्ट ख़राब देता है तब आप इस पे भरोसा करना बंद कर देते हैं और वही आपकी कमजोरी है और वही आपकी सबसे बड़ी समस्या है। अब यहाँ पे हम लोग आते हैं, मान लीजिए कि हमारा यहाँ से मार्केट ये नीचे गया तो ऊपर जब गया तो ऊपर आप पकड़ के चलिए कि जब ये मार्केट 1.6 पे जो है सो, मतलब 1.6 कहने का मतलब ये है कि यहाँ तक पकड़ के चलिए कि एक बार जब नीचे गया तो 1.6 पे ये ख़त्म हुआ, या 1.6 पे उसने सपोर्ट लिया, या 1.6 पे जो है सो रेजिस्टेंस लिया, ऐसा मान के चलिए। अब दूसरी बार जब मार्केट 2012-13 में जब मार्केट क्रैश किया तो 2012-13 मार्केट में जो ये ट्रेंड लाइन पीछे वाला चल रहा था उसी का मार्केट, अब यहाँ पे मान लीजिए कि हम इसको इसी से अगर टारगेट निकालने बैठते हैं तो हमारा टारगेट मैक्सिमम कितना आएगा, 3.6 आएगा। आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक करोगे और बोलोगे हो गया, लेकिन मार्केट तो वहाँ से और ऊपर गया, तब आप क्या करोगे? तो अब यहाँ पे आपको चीज़ें समझनी होती है कि हर चीज़ पे भरोसा ब्लाइंडली मार्केट में कभी नहीं करना है, और अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी। अब यहाँ पे एक चीज़ और है जिसको मैं समझाता हूँ कि मार्केट में मान लो कि ये मार्केट, ये जो रेजिस्टेंस है बिकम सपोर्ट का काम करेगा, मार्केट गिरता है तो। लेकिन जब मार्केट में एक थ्योरी और है कि मार्केट जब ये 1.6 के ऊपर निकल जाता है तो वो यहाँ तक नहीं आता है, उसको सपोर्ट यहीं से लेना है मार्केट को। इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है कि ये सपोर्ट इसको यहीं से लेना है। तो अब ये मार्केट 2020 की गिरावट में क्या ये सपोर्ट यहीं से लेगा या फिर जो है सो ये इसको तोड़ के ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, हम लोग थोड़ा सा इस पे डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग, और आपको यहाँ पे प्रॉफिट लॉस से मतलब नहीं है, आपको सीखना है कि मार्केट चलता कैसे है। चलिए हम लोग इसकी अब शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि ये मार्केट हमें क्या कर रहा है। तो हमारा ये कहना है यहाँ पे कि जब ये मार्केट यहाँ से गिरेगा तो यहीं से सपोर्ट लेना चाहिए, लेकिन ये मार्केट देखिएगा आपको यहाँ गच्चा देगा और ये मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे यहाँ तक आएगा, ठीक है। इसका लॉजिक क्या है कि जो ऑपरेटर है वो नहीं चाह रहा है कि आप यहाँ पे टिके और वो यहाँ तक ले आएगा, यहाँ पे माल भरेगा और फिर एक अच्छा खासा हाई पे ले जाएगा। अब यहाँ पे मान लीजिए यहाँ से लेकर के हम ये मानते हैं कि हमारा मार्केट यहाँ तक आया, सपोज that कुछ देर के लिए मान लेते हैं। तो अगर आप कुछ देर के लिए इसको मानोगे तो आपको पहला टारगेट यहाँ पे देना पड़ेगा और फिर जो है सो इसका दूसरा टारगेट जो होगा वो हम लोग इसको देंगे और फिर जो है सो इसका तीसरा टारगेट जो होगा वो हम लोग इसको देंगे और फिर जो है सो इसका चौथा अगर टारगेट नहीं दिया है तो चौथा टारगेट हम लोग बाद में निकाल लेंगे। फ़िलहाल तो हम लोग अगर हम लोग इस हिसाब से देखें तो हमारे पास टारगेट जो है, अगर हम लोग 500 या 700 रुपये में बाई करते हैं तो अगर ये पैंतीस सौ रुपये तक भी जाता है तो सात गुना हो जाएगा ये, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इसको आपको बता रहे हैं कि ये मार्केट चलता कैसे। अब आप ध्यान से देखिएगा, समझिएगा इसको। मार्केट में हमारा एक्सपेक्टेशन क्या है कि यहाँ पे आने के बाद मार्केट को सपोर्ट ले लेना चाहिए, लेकिन अगर ये मार्केट यहाँ पे आने के बाद सपोर्ट नहीं ले रहा है तो अब हम लोग को क्या करना है, इस चीज़ को हमें ध्यान से देखना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको जब ये नीचे यहाँ पे आएगा तो हम लोग इसको बाई करेंगे। अब देखिएगा जब ये मार्केट इसके नीचे आएगा तो देखो कितना तेज़ी से आया। तो यही चीज़ें होती है जो आपको समझना है। और यहाँ हम लोग मैक्सिमम क्वांटिटी डालेंगे क्योंकि ट्रेंड लाइन भी है और सपोर्ट बिकेम्स रेजिस्टेंस भी है, तो यहाँ पे हम लोग फुल क्वांटिटी डाल के प्ले करेंगे और हम लोग देखते हैं कि हम लोग कितना सही या कितना गलत हो। देखिए आप कितना तेज़ी से मार्केट आया है और यहाँ पे आपको फुल क्वांटिटी जितना डालना है वहाँ डाल सकते हैं। एक बार और मार्केट आपको मौका दे सकता है जब ये डबल बॉटम बना सकता है तो, अदरवाइज क्योंकि यहाँ पे अब ये, अब यहाँ पे चीज़ें आपको समझना है, यहाँ पे चीज़ें ये समझना है कि आप यहाँ माल भर लीजिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ और होता है कि गुड स्टॉक में क्या-क्या चीज़ आता है वो भी हम आपको बताएंगे। अब थोड़ा देर आप इंतज़ार कर लीजिए, जब ये थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन मैं आपको भी बताऊंगा कि जब ये देखिए लगभग लगभग डबल बॉटम का स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे बनता दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ से अगर ये मार्केट बाउंस करेगा तो ये बहुत अच्छा बाउंस करेगा और जितने लोगों ने शॉर्ट किया है वो लॉन्ग करेंगे खास करके फ्यूचर में, और यहाँ से मार्केट ये फट जाएगा, ठीक है।
तो अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा यहाँ प्राइस एक्शन बन रहा है, आपको भले दिख नहीं रहा है क्योंकि ये मंथली चार्ट है। जब आप वीकली चार्ट पे या डेली चार्ट पे जाओगे तो आपको स्पष्ट प्राइस एक्शन बनता दिखेगा, ठीक है। और उसी चीज़ का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ पे मैं कोई ऐसा टूल नहीं, कोई इंडिकेटर फिंडिकेटर मैं लगा नहीं रहा हूँ। सिंपल आपको जो स्ट्रेटजी है, अभी प्राइस एक्शन बन रहा है, ब्रेकआउट फिर नीचे आएगा, एक बार टेस्ट करना है, फिर उसको निकालेगा और इस तरह से ये चलेगा। तो अब आपको इस चीज़ को हमें ध्यान रखना, पहला तो हमारा टारगेट यही है कि हमें वन इस टू वन यहाँ पे मिल जाएगा। अब उसके बाद मार्केट क्या करता है वो बात की बात है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखिए कि ये मार्केट कितना सुंदर निकल रहा है। अब इसमें आगे आने वाले समय में मैं आपको बताऊंगा कि गुड स्टॉक या बैड स्टॉक क्या चीज़ होता है और उसके क्या प्रक्रिया होती है सेलेक्ट करने की, वो भी हम बात करेंगे। पहले ये एक बार इसका ये कंप्लीट हो जाए चार्ट, उसके बाद हम लोग आगे बात करेंगे। बड़ा प्लेयर ऐसे ही बाई करके चलता है और उसको पैसा डबल करना है, तो 600 से जब 1200 चला गया तो पैसा डबल हो गया तो प्रॉफिट बुकिंग आई है। अब जब ये मार्केट 1800 पे जाएगा ना तो प्रॉफिट बुकिंग आएगी, क्योंकि पैसा उस टाइम पे 3 गुना होगा और जो 1000 पे लिया रहेगा वो 2000 पे जाएगा तो उसका डबल हो जाएगा तो भी बुक करेगा। तो ऐसे ही मार्केट चलता है, बशर्ते आपको और हमको समझना रहता है कि इसमें प्राइस का जो पैसे का एकुमुलेशन हो रहा है, बड़ा प्लेयर तो पैसा लगा चुका है और जब भी नीचे आता है वो थोड़ा-थोड़ा बाई करता है और रिटेलर को घुसाता है इसमें कि भाई तुम आओ इसमें, क्योंकि अकेले बड़ा प्लेयर अगर लेके जाएगा, खुद का पैसा लगाते रहेगा तो पैसा क्या कमाएगा। तो अब यहाँ पे रिटेलर घुसेगा और जितना रिटेलर घुसेगा उतना प्राइस सूट अप करेगा। और देखो आप यहाँ पे अब बड़ा प्लेयर ने नीचे पैसा लगा दिया, रिटेलर अब ये जब दो हज़ार अठारह सौ पे जाएगा तो जो आपको यहाँ बाई किया है ना, जो बंदा यहाँ पे एक हज़ार पे बाई किया है, अब उसका पैसा लगभग डबल हो गया अठारह सौ पे, तो प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे आएगी। तो आप देखो कैसे आ रही है, मतलब कैंडल के स्ट्रक्चर को आप देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा, ऐसे नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप एक चीज़ मान के चलिए, मैं इसको थोड़ा सा हटा दे रहा हूँ और यहाँ पे जो आपका प्राइस है, अगर ये सब कुछ बढ़िया चल रहा है तो यहाँ पे आने के बाद में ये मार्केट को बाउंस कर जाना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि वो मार्केट बाउंस करता है या अगेन नीचे आता है, क्योंकि अब एक बार प्रॉफिट बुकिंग आने के बाद में प्राइस का एकुमुलेशन होता है, मतलब लोग इसमें घुसते हैं, बड़े प्लेयर छोटे प्लेयर, क्योंकि जब पैसा डबल हो जाता है तो वहाँ से कुछ लोग निकलते हैं। जैसे गाड़ी स्टेशन पर रुकती है तो कुछ लोग चढ़ते हैं और कुछ लोग उतरते हैं, सेम चीज़ यहाँ पे भी होता है। पैसा डबल होने के बाद कुछ लोग निकल जाते हैं और नए लोग घुसते हैं या इंतज़ार करते हैं कि थोड़ा नीचे और आने दो, फिर अपना नया पोजीशन हम लोग बनाएंगे। तो आप यहाँ देखो लगभग आपको चार करोड़ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, दो दो चार दो छः दो आठ, चार करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। पैसा लगा होगा मान लो तीस छक अट्ठारह, मतलब एक करोड़ का, मतलब आपका पैसा लगभग लगभग चार गुना पाँच गुना हो गया। देखो आप, अब जो नौ सौ पे या छः सौ पे लगाया उसके लिए जो है सो लगभग लगभग पाँच गुना आपका पैसा होने जा रहा है। और ऐसे ही होता है, अब कोई तो मतलब बीस बीस पचास पचास सौ सौ करोड़ का माल उठा रहा है भाई इस मार्केट में, तो पैसा तो वैसे ही बनेगा ना। पैसा ऐसा थोड़े है कि आप जैसा सोच रहे हो वैसा होगा, वैसा नहीं होता भाई। तो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। अब इस ट्रेंड लाइन को छोड़ के हमारे पास एक ये ट्रेंड लाइन है। अब देखो कितना तेज़ी से मार्केट निकलता है, पैसा पाँच गुना सात गुना हो गया और ये उसके ऊपर और भी जा सकता है, लेकिन हम वहाँ तक के लिए हम टारगेट नहीं रखे, हम यहीं तक के टारगेट रखे हैं। तो आपने देखा, अब यहाँ पे हम इसको रोक देते हैं और आपको एक चीज़ और दिखाते हैं, एक चीज़ आपको और दिखाते हैं जिसको आपको देखना चाहिए। अब ये तो ठीक है, अब आइए आप और हम आपको ले चलते हैं यहाँ पे। आपको इसमें क्या देखना है कि ये वाला जो लाइन है ना, ये इनकम वाला जो लाइन है, टोटल इनकम, ये देखिए आप। तो 2020 में आपको देखिएगा इनकम पचपन सौ करोड़ है, 2021 में अड़सठ सौ करोड़ है, 2022 में आठ हज़ार नौ हज़ार करोड़ है, तेईस में आठ हज़ार करोड़ है और चौबीस में आठ हज़ार करोड़ है। और नेट प्रॉफिट में देखिएगा तो तेरह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार, अठारह सौ और पंद्रह सौ छिहत्तर है। तो स्टॉक जब हम लोग सेलेक्ट करते हैं तो उसमें वेरियस पैरामीटर होते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है कि वह स्टॉक कितना प्रॉफिट दे रहा है आपको, कंपनी कितनी प्रॉफिट है या कितनी माल सेल कर रही है, उसको मार्जिन कितना मिल रहा है, और उसी हिसाब से स्टॉक चलता है। तो बढ़िया स्टॉक एक प्राइस एक्शन को फॉलो करता है। तो अब प्राइस एक्शन क्या होता है, प्राइस एक्शन को मैं कई बार एक्सप्लेन किया हूँ। प्राइस एक्शन यही है, देखो आप कि ये मार्केट को अगर आप यहाँ से पकड़ोगे तो एक बार ये गया नीचे, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, अब फिर शूटअप हो गया, ये तो प्राइस एक्शन है। तो आप ईयर वाइज प्रॉफिट भी देखो कि उसी हिसाब से प्रॉफिट भी बढ़ा है, और जब कंपनी का प्रॉफिट बढ़ेगा ईयर वाइज तो ईयर वाइज जो स्टॉक भी ऊपर भागेगा, क्योंकि वहाँ पे लोग देख रहा है कि पैसा इसमें आ रहा है, तब ना वो लोग पैसा लगा रहा है। तो इससे आपको समझ में आएगा कि आखिर में स्टॉक चलता कैसे है। और एक गुड स्टॉक हमेशा प्राइस एक्शन को फॉलो करता है। और गुड स्टॉक की क्राइटेरिया है कि पी बीस तक होना चाहिए, फेस वैल्यू एक दो होना चाहिए, उसके बाद में आपको आर ओ सी और आर ओ ई जो है सो हिसाब किताब से होना चाहिए, मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी कितनी है और उसका कंपनी कहाँ कहाँ पैसा, जो मान लीजिए कोई कंपनी को प्रॉफिट होता है तो वो भी कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करता है, उससे कितना पैसा आ रहा है, और उसके बाद में जो है सो आपको नेट प्रॉफिट कितना है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना है, उस सब चीज़ को गोली मार दो। आप ये देखो कि उसको कंपनी पे डेप्ट कितना है, कर्जा कितना लेके बैठी है, दो चार पाँच परसेंट कर्जा है, ठीक है, चलता है, बिजनेस ऑपरेशन में ऊपर नीचे चलता है। वो पहला चीज़ ये देख लो। और दूसरा चीज़ ये देख लो कि वो ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट है तो आगे आने वाले समय में भी वो प्रॉफिट ही होगा, एक्सेप्टेड कि कोई वो कोई घपला ना कर दे। तो ऐसा रेयर देन रेयरेस्ट होता है कि कंपनी कोई घपला करती है, अदरवाइज तो बढ़िया ही चलता है। तो उस केस में वो कंपनी बढ़िया ही चलेगी और बढ़िया ही प्रॉफिट बना के आपको देगी, और आप स्टॉक में पैसा लगाएंगे तो पैसा बम बम भी होगा। ठीक है, वीडियो पसंद आएगा तो सब्सक्राइब करना आपके ऊपर।